Uh, welcome students. So now I am going to resume your chapter. Uh, the chapter name is Resource and Development. No, no, it's book name. So name of the chapter is Industries and it belongs to Ncert book Geography for class 8. तो अभी अब हम लोग बात करेंगे जमशेदपुर शहर के बारे में, क्योंकि भारत में और झारखंड में जमशेदपुर शहर जो है वो काफ़ी वहाँ पर Industries का सेटअप किया हुआ है। वहाँ पर बहुत सारी Industries हैं, उसके आसपास में कोयले की खान है, आयरन, आयरन ओर की खान है, बॉक्साइट की खान अवेलेबल है, कोल माइंस हैं। Before 1947, there was only one iron and steel plant in the country, Tata Iron and Steel Company Limited, that is TISCO. It was privately owned. After independence, the government took the initiative and set up several iron and steel plants. TISCO was started in 1907 at Sakchi, near the confluence of the rivers Subarnarekha and Kharkai in Jharkhand. Later on, Sakchi was renamed as Jamshedpur. Ge- geographically, Jamshedpur is the conveniently situated iron and steel center in the country. अब एक बार जरा सा इसमें ध्यान देने की है कि क्या जमशेदपुर का नाम किसी तरह से जे आर डी टाटा के साथ जुड़ा हुआ है क्या, <clears throat> क्योंकि हम लोग यहाँ बातें कर रहे हैं कि 1947 से पहले देश में आयरन और स्टील का प्लांट, सबसे पहला प्लांट जो था टिस्को के नाम से यहाँ पर लगाया था और ये प्राइवेटली ओन्ड प्लांट था, टाटा की फैक्ट्री है। After independence the government took the initiative. उसके बाद सरकार ने इसमें काफ़ी सारा इनिशिएटिव लिया और, और भी बिजनेसमैन इसमें आगे आए और जमशेदपुर में कई सारी आयरन और स्टील प्लांट का सेटअप हुआ। तो टिस्को का स्टार्ट हुआ है 1907, 1907 ईस्वी में साकची नाम की जगह पर, S A K C H I, near the confluence of the river Subarnarekha and Kharkai. लेकिन आगे चल करके इस साकची नाम की जगह का नाम बदल करके जमशेदपुर कर दिया गया। और ज्योग्राफिकली अगर हम देखें तो जमशेदपुर जो है आ, भारत में आयरन और स्टील सेंटर के लिए, इंडस्ट्री के लिए सबसे सूटेबल लोकेशन है, क्योंकि इसके आसपास में कोल माइंस भी अवेलेबल हैं और साथ ही आयरन ओर की माइंस भी अवेलेबल हैं। अब एक बार को देखते हैं कि आखिर जमशेदपुर में आयरन और स्टील प्लांट की संख्या ज़्यादा क्यों है, ये इंडस्ट्री यहाँ पर ज़्यादा क्यों है।
तो पहले इसका नाम था Sakchi. This place was only 32 kilometre away from Kalimati station on the Bengal Nagpur railway line. तो ये ध्यान देने वाली बात है कि ये शहर काली माटी स्टेशन जो है आ, बंगाल नागपुर रेलवे लाइन का, उससे मात्र 32 किलोमीटर की दूरी पर था। It was close to the iron ore, coal and manganese deposits. ये चीज़ें हम लोग चर्चा कर चुके हैं। It was also close to Kolkata which provided a large market. So Tisco gets coal from Jharia coalfields and iron ore, limestone, dolomite and manganese from Orissa and Chhattisgarh. तो ये लोकेशन ही कुछ ऐसा है कि टिस्को को बड़ी आसानी से पास के झरिया के कोयले की खानों से कोयला मिल जाता था और उड़ीसा से इसे आयरन और लाइमस्टोन, डोलोमाइट और मैग्नीज मिल जाते थे और ये चीज़ें इसे पास के छत्तीसगढ़ से भी मिल जाती थी। The Kharkai and Subarnarekha rivers ensured sufficient water supply. और पानी की तो कोई दिक्कत है ही नहीं क्योंकि ये दो दो नदियां इसके पास में थी। Government initiatives provided adequate capital for its later development. और आगे चल करके भारत सरकार का भी काफ़ी योगदान रहा है कि उन्होंने यहाँ पर इंडस्ट्री के सेटअप होने में कई सारे आ, मतलब इनिशिएटिव्स लिए। अच्छा, तो फिगर 5.9 में हम लोग देख रहे हैं कि जमशेदपुर का लोकेशन क्या है। तो इसमें हम लोग देख पा रहे हैं कि टाटा नगर रेलवे स्टेशन कहाँ पे है, इसके आसपास में एक गोल्फ कोर्स है, टेलको, वो भी टाटा की फैक्ट्री है। बीच में जो लाइन मार्क करके दिखाई गई है यहाँ पर टाटा स्टील वर्क्स, ये जो फैक्ट्री है। इसके पीछे हम लोग सुवर्ण रेखा नदी को भी देख पा रहे हैं। जमशेदपुर में एयरपोर्ट भी दिखाई दे रहा है। आ, इस तरीके से ये जो जगह है काफ़ी सूटेबल रहा है आयरन और स्टील इंडस्ट्री के लिए। In Jamshedpur several other industrial plants were set up after TISCO. They produce chemicals, locomotive parts, agricultural equipment, machinery, tin plate, cables and wire. तो ये तो है ही ना कि जब वहाँ पर आयरन और स्टील की अवेलेबिलिटी ज़्यादा होगी तो हम उसके बेसिस पर हेवी मशीनरी प्लांट्स भी आसपास में सेटअप कर सकते हैं, क्योंकि हेवी मशीनरी प्लांट्स के लिए आयरन और स्टील वो जो है इनपुट की तरह इस्तेमाल होगा, रॉ मटेरियल की तरह से इस्तेमाल होगा। तो आसपास में फर्टिलाइजर की फैक्ट्री हो सकती है, तो फर्टिलाइजर फैक्ट्री फैक्ट्री का सेटअप, इंफ्रास्ट्रक्चर बिठाने के लिए भी तो आयरन स्टील चाहिए। मशीनरी के प्लांट हैं, टिन प्लांट के प्लांट हैं, एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट आप कह सकते हो कि थ्रेसर का हो, ट्रैक्टर का हो, हार्वेस्टर का प्लांट हो, ये सब चीज़ें।
The development of the iron and steel industry opened the doors to rapid industrial development in India. Almost all sectors of the Indian industry depend heavily on the iron and steel industry for their basic infrastructure. The Indian iron and steel industry consists of large integrated steel plants as well as mini steel mills also. It also includes secondary producers, rolling mills and ancillary industries also. तो ये चीज़ हम लोगों ने पहले भी चर्चा की कि बहुत सारे फैक्ट्री के लिए, बहुत सारी इंडस्ट्री के लिए आयरन और स्टील इंडस्ट्री जो है वो फीडर इंडस्ट्री का काम करती है। मतलब इनके जो प्रोडक्ट होंगे, इनका जो आउटपुट होगा आयरन और स्टील इंडस्ट्री का, वो इस्तेमाल होगा बाकी सारी फैक्ट्रियों के लिए इनपुट के तौर पर, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए और कई बार रॉ मटेरियल के तौर पर भी। पेज नंबर 57 पर हम लोग एक छोटा सा एक्टिविटी देख रहे हैं लेट्स डू सेक्शन में। इसमें लिखा है कि with the help of an atlas identify some iron and steel industries in India and mark their location on an outline map of India. तो मैंने पहले भी कहा है कि जब हम लोग Geography डिस्कस करते हैं, पढ़ते हैं, तो अपने पास में ग्लोब अवेलेबल होना चाहिए, country का मैप होना चाहिए, दुनिया का मैप होना चाहिए और स्टेट का भी मैप ज़रूर होना चाहिए। तो वहाँ पर हम इसे लोकेट करके देख सकते हैं। कितने तरह के मैप होते हैं और किस तरह के मैप को कैसे इस्तेमाल करें, इस पर मैं एक अलग लेक्चर सेशन रिकॉर्ड करूंगा जो मैं आप लोगों के साथ में बाद में शेयर करूंगा। अब अगला जो शहर का नाम आ रहा है that is Pittsburgh. Pittsburgh India में नहीं है, ये अमेरिका में है। It is an important steel city of USA. The steel industry at Pittsburgh enjoys locational advantage. इस सब पर ध्यान देने की ज़रूरत है। लोकेशनल एडवांटेज मतलब यहाँ पर जो फैक्ट्री होगी या जो पिट्सबर्ग है कैसी जगह पर इस्टेब्लिश्ड है, किस जगह पे है, और इसके आसपास में लोहे की खान है क्या, इसके आसपास में कोयले की खान है क्या। Some of the raw material such as coal is available locally, है ना, while the iron ore comes from the iron mines at Minnesota about 1500 kilometre away from Pittsburgh. तो आजकल के समय में 1500 किलोमीटर की दूरी कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। मुझे लगता है रेलवे लाइंस का नेटवर्क होगा जिसके जरिए पिट्सबर्ग में मिनोस्टा से आयरन ओर अवेलेबल हो जाता होगा, जो कि इसका रॉ मटेरियल है। Between these mines and Pittsburgh is one of the world's best routes for shipping ore cheaply, the famous Great Lakes waterway. तो मैंने तो रेलवे लाइन का अंदाज़ा लगाया था और यहाँ पर बात हो रही है ग्रेट लेक्स वाटरवे, मतलब समुद्री रास्ता है, तो वो तो और भी इकोनॉमिक हो गया कि मिनोस्टा से आयरन ओर किस तरीके से पिट्सबर्ग आसानी से कम खर्चे में पहुंचाया जा सकता है समुद्री रास्ते से। Trains carry the ore from the Great Lakes to the Pittsburgh area. The Ohio, the Monongahela and the Allegheny rivers provide adequate water supply. तो पिट्सबर्ग के आसपास में ये, ये तीन नदियां भी हैं जहां से उसे आसानी से पानी अवेलेबल हो जाता है। और इसके साथ साथ में हम लोगों ने पढ़ा कि वहाँ पर कोयले की खान अवेलेबल है, मिनोस्टा से उसे आयरन ओर मिल जाता है और काफ़ी अच्छा वहाँ पर वाटरवे सिस्टम अवेलेबल है, साथ में ट्रेन्स का नेटवर्क भी अवेलेबल है। यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है, the name of Great Lakes are Superior, Huron, Ontario, Michigan and Erie. Lake Superior is the largest of these five lakes. Lake Superior जो है, जैसा कि इसका नाम भी है, इन पांच लेक्स में से, झील में से सबसे बड़ा, सबसे ज़्यादा एक्सपेंडेड एरिया वाला लेक है। Today very few of the large steel mills are in Pittsburgh itself. They are located in the valleys of the Monongahela and Allegheny rivers above Pittsburgh and along the Ohio rivers below it. Finished steel is transported to the market by both land and water routes. तो अब बता रहे हैं कि आजकल के समय में पिट्सबर्ग में स्टील मिलें कम रह गई हैं, क्योंकि इसमें से काफ़ी सारी मिलें जो हैं या तो शिफ्ट हो गई हैं या नई मिलें लगाई गई हैं मोनोगेला की घाटियों में और साथ ही एलिगेनी रिवर्स के आसपास में, ओहियो रिवर के आसपास में भी, क्योंकि वहाँ से फिनिश्ड स्टील उस प्रोडक्ट को दूसरे मार्केट में भेज पाना ज़्यादा आसान है, सड़क के रास्ते से भी और वाटरवेज के जरिए भी। The Pittsburgh area has many factories other than steel mills. यहाँ पर स्टील मिल्स के अलावा भी और भी मिले हैं। वो तो स्वाभाविक है क्योंकि हम लोग जान रहे हैं कि आयरन और स्टील फैक्ट्री बहुत सारी दूसरी फैक्ट्री के लिए, दूसरी इंडस्ट्री के लिए रॉ मटेरियल प्रोवाइड करती है, फीडर इंडस्ट्री का काम करती है। These use steel as their raw material to make many different products such as railroad equipment, heavy machinery and rails. अब हम देख रहे हैं कि ये टॉप कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बात करेंगे तो हम लोगों ने जब Industries की रैंकिंग की थी पूरी दुनिया में तो हमने कहा था ना कि दुनिया में एक नंबर की बात करें तो आयरन और स्टील इंडस्ट्री होगी, दूसरे नंबर पर कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री होगी और तीसरे नंबर पर आईटी इंडस्ट्री होगी। तो देखते हैं कि ये टेक्सटाइल शब्द आता कहाँ से है। तो कई बार हम लोगों ने देखा है कि बहुत सारे टर्म जो हैं वो लैटिन वर्ड से ओरिजिन, ओरिजिन होते हैं।
और ये कोइंसिडेंस की बात है, यहाँ पर भी जो टेक्सटाइल वर्ड है वो लैटिन वर्ड टेक्सरे, T E X E R E, उससे डेराइव होकर के आया है और इसका मतलब होता है weaving, W E A V E, weave मतलब बुनाई करना। So weaving cloth from yarn is an ancient art. Cotton wool, silk, jute, flax have been used for making cloth. Cloth. The textile industry can be divided on the basis of raw materials used in them. Fibers are the raw material of textile industry. Fibers can be natural or man-made. Natural fibers are obtained from wool, silk, cotton, linen and jute. Man-made fibers include nylon, polyester, acrylic and rayon. तो फाइबर एक चैप्टर हम लोगों ने शायद साइंस में भी पढ़ा होगा, इसी क्लास में या इसकी पिछली क्लास में भी। तो हम लोग देख रहे हैं कि कपड़े कैसे तैयार होते हैं, उसके लिए यार्न चाहिए होते हैं, धागे चाहिए होते हैं, फाइबर चाहिए होता है। तो कॉटन कपास से, ऊन से, सिल्क से, जूट से और फ्लैक्स से कपड़े तैयार होते हैं। तो इसी तरह से जिस जिस कपड़े को तैयार करने के लिए जिस तरह का रॉ मटेरियल चाहिए होता है, हम लोग उसके बेसिस पर कॉटन इंडस्ट्री को अलग-अलग कैटेगरी में बांट सकते हैं। आगे इसमें आ, हम लोग फाइबर्स को दो अलग-अलग क्राइटेरिया में क्राइटेरिया में भी बांट सकते हैं, दैट इज नेचुरल और man made. The cotton textile industry is one of the oldest industries in the world. ऐसा भी कह सकते हैं कि ये दुनिया की सबसे पुरानी इंडस्ट्री में से एक है। Till the industrial revolution in the eighteen century, cotton cloth was made using hand spinning techniques, wheels and looms. In eighteenth century, power looms facilitated, facilitated the development of cotton textile industry, first in Britain and later in other parts of the world. Today, India, China, Japan and the USA are important producers of cotton textiles. तो इसमें हम लोग देख पा रहे हैं कि कॉटन इंडस्ट्री जो है वो दुनिया के सबसे पुरानी इंडस्ट्री में से एक है। 18वीं शताब्दी में जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ, जो औद्योगिक क्रांति हुई, उस समय तक कॉटन ये हाथ से तैयार किया जाता था, हाथ से, हथकरघा की मशीनों से, हैंडलूम से तैयार किया जाता था। ये सारे के सारे कपड़े जो तैयार होते हैं, कपड़े के थान तैयार होते हैं, वो हाथ से चलाए जाते, हाथ से चलाने वाली मशीनों से तैयार होते थे, हथकरघा की मशीनों से तैयार होते थे। 18वीं शताब्दी के बाद से पावर लूम्स की अवेलेबिलिटी हुई, तो इसके बाद से इसी तरीके से जो भी हथकरघा की मशीनें थी वो धीरे-धीरे उन मशीनों की कैपेसिटी बढ़ गई। वो 24 घंटे में जितना प्रोडक्शन कर सकती थी वो पहले से ज़्यादा प्रोडक्शन करने लगी। उसमें मैनुअल लेबर कम, कम लगने लगा, क्योंकि जब मशीनें काम करने लगती हैं या उस तरह की मशीन्स की अवेलेबिलिटी होती है तो एक आदमी, अ, हथकरघा से जितना कपड़ा तैयार कर सकता है उससे कई गुना ज़्यादा कपड़ा वो मशीनों के ज़रिए तैयार कर सकता है। और इस चीज़ का फ़ायदा आगे चल कर के पहले तो ब्रिटेन में हुआ और उसके बाद दुनिया के और भी देशों में, जैसे कि इंडिया, चाइना, जापान और यूएसए में भी इस औद्योगिक क्रांति की वजह से और पावर लूम के इस्तेमाल करने की वजह से कपड़े के उत्पादन में, सूती कपड़े के उत्पादन में काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ा, काफ़ी ज़्यादा इजाफा हुआ। India has a glorious tradition of producing excellent quality cotton textile. थोड़ा सा हम लोगों को इसमें, अ, अंग्रेज़ों के समय के बारे की भी बात करनी होगी। जब अंग्रेज़ हमारे देश में शासन करने आए थे तो उन्होंने थोड़े दिनों के बाद में ये कहा था कि किसान कपास, कॉटन उन्हें उगा करके दे देंगे और वहाँ से फिर वो अंग्रेज़ ऐसा करते थे कि जहाज़ के ज़रिए ये सारा का सारा कॉटन वो ब्रिटेन भेज दिया करते थे और वहाँ से उसके कपड़े तैयार करते थे और फिर उस वा-, वापस अंग्रेज़ उन कपड़ों को मंगा करके इंडिया में बेचने की बातें करते थे। तो इस तरह से, आ, अंग्रेज़ ये चाहते थे कि भारत के किसान बस किसान बन करके ही रह जाएं या कमज़ोर मजबूर किसान बन करके रह जाएं, यहाँ पर जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो ज़्यादा फ्लरिश ना हो पाए और साथ ही साथ, आ, अंग्रेज़ों के मतलब उनकी जो व्यापारिक बुद्धि की बात है कि उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। India has a glorious tradition of producing excellent quality cotton textile. Before the British rule, Indian hand spun and hand woven cloth already had a wide market. तो ये बात यहाँ भी लिखी है कि अंग्रेज़ों के यहाँ आने से पहले, ब्रिटिश रूल के पहले भारत में जो सूती कपड़े तैयार होते थे इसका दुनिया भर में बहुत बड़ा बाजार था। The muslins of Dhaka, the chintzes of Masulipatnam, calicos of Calicut and gold wrought cotton of Burhanpur. Surat and Vadodara were known worldwide for their quality and design. तो यहाँ पर हम लोगों ने जो नाम लिया, muslins of Dhaka, chintzes of Masulipatnam, calicos of Calicut, gold wrought मतलब सोने की कढ़ाई वाला आ, सूती कपड़ा जो बुरहानपुर, सूरत और वडोदरा में बनाया जाता था, इसकी दुनिया भर में बहुत तारीफ हुआ करती थी, बहुत चर्चा थी और बहुत ज़्यादा डिमांड भी हुआ करती थी, क्योंकि इसकी क्वालिटी और इसका डिज़ाइन बहुत ही बेहतर हुआ करता था। But the production of hand woven cotton textile was expensive and time consuming. ये तो हम लोग समझ रहे हैं कि अगर हाथों से, हथकरघा से अगर कपड़े तैयार होंगे तो वो थोड़ा सा समय लगेगा और साथ में थोड़ा सा, अ, एक्सपेंसिव भी हो सकता है, क्योंकि उसमें लेबर ज़्यादा लगता है। Hence traditional cotton textile industry could not face the competition from the new textile mills of the west. और लगभग यही वो समय था जब विदेशों में, अ, औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई थी, पावर लूम्स का इस्तेमाल बढ़ने लगा था। तो इसलिए भारतीय हथकरघा उद्योग, जहाँ पर हाथ से कपड़े बनाने की बात होती थी, वो पश्चिमी देशों के इस कंपटीशन को फेस नहीं कर पाया, जहाँ पर पश्चिमी देश ब्रिटेन, अमेरिका या ये सारे देश हम लोगों से बेहतर कपड़ा और हम लोगों से सस्ता कपड़ा बना लिया करते थे, क्योंकि उनके पास में मैकेनाइज्ड इंडस्ट्रियल यूनिट्स हुआ करती थी, मशीनें हुआ करती थी, बड़े-बड़ी मशीनें, कारखाने हुआ करते थे। So the first successful mechanized textile mill was established in Mumbai in 1854. The warm, moist climate, a port for importing machinery, availability of raw material and skill level resulted in rapid expansion of the industry in the region. तो यहाँ ये बताया जा रहा है कि किस तरीके से अठारह सौ चौवन ईस्वी में मुंबई में सबसे पहली मैकेनाइज्ड मशीन से चलने वाला कारखाना, मशीन से चलने वाला टेक्सटाइल मिल इस्टेब्लिश किया गया। तो इसके साथ जो फेवरेबल फैक्टर थे वो यहाँ की जलवायु और इसके पास में पोर्ट, बंदरगाह भी है जिससे मशीनरी मंगाई जा सकती थी कारखाने इस्टेब्लिश करने के लिए, और उसके आसपास में रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी थी, स्किल लेबर भी थे, और इस वजह से मुंबई के आसपास के इलाकों में इसके बाद से टेक्सटाइल इंडस्ट्री फैलने लगी। यहाँ पर एक छोटा सा क्लिपिंग है कि क्या आप जानते हैं the first textile mill in the country was established at Fort Gloster near Kolkata in 1818। 1818 ईस्वी में कोलकाता में फोर्ट ग्लोस्टर नाम की जगह पर पहला टेक्सटाइल मिल लगाया गया था, लेकिन कुछ कारण की वजह से ये थोड़े समय के बाद बंद कर दिया गया। हो सकता है कि जैसे मुंबई के बारे में हम लोगों ने बात की कि मुंबई के लिए इतने सारे फेवरेबल फैक्टर थे, तो वो सारे फैक्टर्स इस फोर्ट ग्लोस्टर वाली मिल के लिए कोलकाता में अवेलेबल ना हो पाए हों। यहाँ हम लोग पेज नंबर 59 पर देख रहे हैं फिगर 5.10।
जहां पर इस नक्शे में ये दिखाने की कोशिश की गई है कि पूरी दुनिया में वो क्षेत्र कौन-कौन से हैं, वो रीजन कौन-कौन से हैं, कॉन्टिनेंट्स कौन-कौन से हैं जहां पर टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरिंग रीजन ज़्यादा ही डेंस है, यहाँ ज़्यादा लोकेटेड है। तो ठीक है, Initially this industry flourished in the states of Maharashtra and Gujarat because of favorable humid climate. But today humidity can be created artificially and raw cotton is pure and not wet losing raw material. So this industry has spread to other parts also of India. That is Coimbatore, Kanpur, Chennai, Ahmedabad, Mumbai, Kolkata, Ludhiana, Pondicherry and Panipat are some of the other important centers. तो जैसा कि हम लोगों ने पढ़ा कि पहले तो ये चीज़ महाराष्ट्र में शुरुआत हुई और आगे चल करके महाराष्ट्र और गुजरात में इसका फैलाव हुआ, क्योंकि इन दोनों जगह पर ह्यूमिड क्लाइमेट है और इन दोनों जगह के पास में एक सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंट फैक्टर है, फेवरेबल फैक्टर है, वो है कि इन दोनों के पास में समुद्री एरिया है, पोर्ट्स अवेलेबल हैं। अब हम बातें करेंगे अहमदाबाद के बारे में। It is located in Gujarat on the banks of the Sabarmati River. The first mill was established in 1859. It soon became the second largest textile city of India after Mumbai. Ahmedabad was therefore often referred to as the Manchester of India. आप लोगों ने मैनचेस्टर का नाम सुना होगा, मैनचेस्टर ब्रिटेन में है। तो इसका मतलब है कि मैनचेस्टर जो ब्रिटेन में है वहाँ पर काफ़ी सारा टेक्सटाइल इंडस्ट्री पहले से रहा होगा और वहाँ के सूती कपड़ों की मांग रही होगी, प्रोडक्शन होता होगा, इसी वजह से इसे कंपेयर किया गया है मैनचेस्टर के साथ में। Favourable locational factors were responsible for the development of the textile city in Ahmedabad. Ahmedabad is situated very close to cotton growing area. सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर यही है कि इसके आसपास में कपास की खेती करने वाले किसान ज़्यादा हैं, वहाँ की मिट्टी, वहाँ का क्लाइमेट इस चीज़ को ज़्यादा सूट करता है। This ensures easily easy availability of raw material. उसकी कोई चिंता की बात ही नहीं है रॉ मटेरियल की। The climate is ideal for spinning and weaving. The flat terrain and easy availability of land is suitable for the establishment of the mills. इसके आसपास में सड़कें अच्छी हैं और जगह भी काफ़ी सारी अवेलेबल है जहां पर आसानी से इंडस्ट्री सेटअप किया जाता है। The densely populated states of Gujarat and Maharashtra provide both skilled and semi skilled labour. Well developed road and railway network permits easy transportation of textiles to different parts of the country, thus providing easy access to the market. Mumbai port nearby facilitates import of machinery and export of cotton textiles.
तो इसमें हम लोगों ने एक और भी बात ये पढ़ी कि ये जो दोनों जगह हैं, अहमदाबाद के आसपास में और महाराष्ट्र के आसपास में, स्किल्ड और सेमी स्किल्ड लेबर की कमी नहीं है, क्योंकि इन दोनों का पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है। दूसरी बात ये है कि हम लोग अभी भी जानते हैं कि अभी भी बंगाल से, बिहार से, यूपी से काफ़ी सारे लोग इन जगहों पर काम करने के लिए जाते हैं, तो इसलिए भी यहाँ पर स्किल्ड और अनस्किल्ड लेबर की कमी नहीं है। आ, यहाँ हम लोग टॉप लेफ्ट कॉर्नर में देख रहे हैं एक point, about one third of the Indian textile industries total production is exported. तो ये एक बहुत बड़ी बात है ना कि भारत में कुल मिलाकर कि जितने भी कपड़े का उत्पादन होता है, जो भी टेक्सटाइल इंडस्ट्री का प्रोडक्शन है, उसका एक तिहाई हिस्सा एक्सपोर्ट किया जाता है। तो ये हमारे देश की इकोनॉमी में भी बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है। There is an interesting activity for you. Collect different types of pieces of cloth from a tailor shop and classify them under cotton, silk, synthetic and woolen. Find out the raw materials used in their manufacturing. तो तुम ऐसा भी कर सकते हो कि या तो टेलर के शॉप से या फिर अपने घर में अपनी माँ से, बहन से, भाभी से चर्चा करके आप कपड़े के छोटे-छोटे कपड़े के टुकड़े इकट्ठा कर सकते हैं और ये समझने की, आइडेंटिफाई करने की कोशिश कर सकते हैं कि उसमें से कौन सा सूती कपड़ा है, कौन सा रेशम का कपड़ा है, कौन सा सिंथेटिक है और कौन सा ऊनी कपड़ा है। साथ में आप ये भी जानने की कोशिश कर सकते हो कि उसे बनाने में क्या-क्या रॉ मटेरियल का इस्तेमाल हुआ होगा उसकी मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री में। अब हम बात करते हैं ओसाका के बारे में। ओसाका जापान में है। It is an important textile centre of Japan. एक छोटा सा पैराग्राफ रह गया है अहमदाबाद के बारे में, पहले उसे देख लेते हैं। इसमें ये लिखा है कि अहमदाबाद की टेक्सटाइल मिल्स में पीछे के दिनों में काफ़ी प्रॉब्लम्स भी रही हैं। There were several textile mills have closed down. This is primarily, primarily due to the emergence of new textile centers in the country as well as non-upgradation of machines and technology in the mills of Ahmedabad. पीछे के सालों में कुछ ऐसा भी हुआ है कि वहाँ की कुछ मिलें, कॉटन इंडस्ट्री बंद हो गई हैं क्योंकि उन्होंने अपनी मशीन्स को अपग्रेड नहीं किया। मशीन्स की लाइफ होती है, टेक्नोलॉजी की लाइफ होती है, both needed to be upgraded with time. अगर आप समय के साथ नहीं चलोगे, समय के साथ अपने आप को अपग्रेड नहीं करोगे तो आप पीछे रह जाओगे। तो ऐसा ही कुछ अहमदाबाद में हुआ है। तो हम लोग ओसाका की बात कर रहे थे जो जापान का सबसे इम्पोर्टेंट टेक्सटाइल सेंटर है। इसे मैनचेस्टर ऑफ जापान कहते हैं। ये गौर करने की बात है कि यहाँ पर भी इसे लोग मैनचेस्टर के साथ कंपेयर कर रहे हैं। तो आप चाहो तो मैनचेस्टर के बारे में थोड़ा सा और भी स्टडी कर सकते हो कि आखिर मैनचेस्टर का नाम तब बार-बार क्यों लिया जाता है जब हम टेक्सटाइल की बात करते हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्री की बात करते हैं।
So the textile industry developed in Osaka due to several geographical factors. यहाँ भी ज्योग्राफिकल फैक्टर के फेवरेबल होने की बात होगी। The extensive plain around Osaka ensures that land was easily available for the growth of cotton mills. उसके आसपास में काफ़ी सारा ज़मीन और समतल मैदान अवेलेबल है। The warm humid climate is well suited to spinning and weaving. तो जो वहाँ का, वहाँ की जलवायु है वो भी बुनाई करने के लिए, कपड़े की, अ, तैयार करने के लिए, बुनाई करने के लिए बहुत सूटेबल है। उसके आसपास में एक नदी भी है Yodo, which provide sufficient water for the mills. Labour is easily available, तो वहाँ का पॉपुलेशन भी डेंस होगा। Location of port facilities important. Location of port facilitates import of raw cotton and for exporting textiles. उसके आसपास में समुद्री बंदरगाह भी है जिससे वो कच्चा कपास, आ, अपने पास में मंगवा सकते हैं और फिनिश्ड गुड कपड़े तैयार करके वो बाहर एक्सपोर्ट कर सकते हैं। The textile industry at Osaka depends completely upon imported raw materials. तो इसका मतलब है उसके आसपास में खेती नहीं होती कॉटन की, ये पूरी तरह से ये लोग कॉटन को, रॉ कॉटन को इंपोर्ट ही करते हैं। अब ये कॉटन इंपोर्ट कहाँ से करते हैं और इसके आसपास में समुद्री बंदरगाह तो है ही। So they import cotton from Egypt, India, China and USA. तो मैप में ये देखना इंटरेस्टिंग होगा कि जापान का ओसाका शहर कहाँ पर लोकेटेड है और वो किस तरह से समुद्री रास्ते से इजिप्ट, इंडिया, चाइना और यूएसए से रिलेटेड है। The finish product is mostly exported and has a good market due to a good quality and low price. तो हम लोगों ने पहले भी पढ़ा है और ये जानते हैं कि एक समय में जापान में इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन का बहुत बड़ा असर पड़ा है और एक समय में वो यूएस की इकोनॉमी को भी टक्कर दिया करता था और ये सेकेंड वर्ल्ड वार के समय की बात है, है ना। तो यहाँ से बना हुआ रेडीमेड टेक्सटाइल, टेक्सटाइल कपड़े और कपड़े की थान, ये सारी चीज़ें जो हैं ये दूसरे देशों को एक्सपोर्ट की जाती हैं क्योंकि इसे अच्छा मार्केट मिलता है और इसके साथ में यहाँ पर अच्छी क्वालिटी का कपड़ा बनाया जाता है और जो बड़ा ही इकोनॉमिक रेट पर अवेलेबल है। Though it is one of the important textile cities in the country, of late the cotton textile industry of Osaka has been replaced by other industries also, such as iron and steel, machinery, shipbuilding, automobiles, electrical equipment and cement.
तो हालांकि ओसाका टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए ज़्यादा जाना जाता है, लेकिन आगे चल कर के वहाँ पर कुछ और भी इंडस्ट्रियों ने अपना जगह बनाया है, जिसमें आयरन और स्टील की इंडस्ट्री है, मशीन है, जहाज़ बनाने की फैक्ट्रियाँ हैं, ऑटोमोबाइल्स हैं, बिजली का सामान बनाने की और सीमेंट की फैक्ट्रियाँ हैं। इसके साथ में भी जो सबसे बड़ा प्लस फैक्टर रहा होगा वो है समुद्री रास्ते से ये आसानी से इन चीज़ों को, इसके आउटपुट को ये इजिप्ट, इंडिया, चाइना और यूएसए को, यूएसए को एक्सपोर्ट कर सकते होंगे। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी, अब हम इंडस्ट्री के साइकिल में, इंडस्ट्री के रैंकिंग में जो तीसरे नंबर पर हम लोगों ने रखा था, that is IT, information technology, जिसे आजकल दुनिया का सबसे हॉट इंडस्ट्री कहते हैं या इमर्जिंग इंडस्ट्री कहते हैं, उसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। इसके साथ में कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें हैं, बहुत ही इंफॉर्मेटिव बातें भी हैं, और ये आने वाले समय में अभी भी हम कह सकते हैं कि आगे के 50 साल तक, आगे के 100 साल तक आईटी इंडस्ट्री फ्लरिश करती रहेगी, आगे ही बढ़ती रहेगी। यहाँ पर एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया गया है जिसके जरिए ये बताने की कोशिश की गई है कि किस तरह से कोई आईटी इंडस्ट्री, कोई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाली कंपनी चाहे तो 24 आवर कैसे काम कर सकती है। इसमें एग्जाम्पल दिया गया है कि सपोज करो कि एक सॉफ्टवेयर कंपनी है जिसके ब्रांच यूएसए में भी अवेलेबल हैं और बंगलोर में भी अवेलेबल हैं, तो दोनों जगह का टाइम भी अलग-अलग होगा, दोनों का शिफ्ट भी अलग-अलग होगा। और अगर एक कॉमन प्रोजेक्ट मिला हुआ है इस कंपनी को और उस काम को कम समय में ख़त्म करना है तो ये अपने काम को दो हिस्से में बांट सकते हैं। अच्छा, आईटी इंडस्ट्री के साथ में सबसे इम्पोर्टेंट बात है, उसमें हम काम को ऑनलाइन भी कर सकते हैं, ऑफलाइन भी कर सकते हैं। तो इसलिए काम करने वाले एम्प्लॉय का किसी एक जगह पर, किसी एक ऑफिस में जाना रोज़ के रोज़ ज़रूरी नहीं है। किसी एक ऑफिस से बंद करके रहने की बात नहीं है। आप चाहो तो अपने घर पर भी रह करके अमेरिका के किसी ऑर्गेनाइजेशन का काम कर सकते हैं। और अब जो ये हम लोग कोरोना के समय की बात कर रहे हैं, तो इस समय में आईटी इंडस्ट्री के ज़रिए बहुत सारे काम को इसी तरीके से ऑर्गेनाइज किया गया है, बांटा किया गया है, क्योंकि हर जगह पर लोगों की मोबिलिटी थोड़ी सी कम हो गई है। लोग जा नहीं सकते, लोग आ नहीं सकते, ऑफिसों में पूरी स्ट्रेंथ के साथ बैठ नहीं सकते, स्कूलों में क्लासेज, स्कूलों में कॉलेजेस में क्लासेज प्रॉपरली उस तरीके से पूरी स्ट्रेंथ के साथ चलाया नहीं जा सकता।
तो इस तरह से IT industry की वजह से ही ये चीज़ पॉसिबल हो पाया है कि लोग ऑनलाइन एक जगह से दूसरे जगह का काम आसानी से कर सकते हैं। तो आप ये एग्जाम्पल पढ़ करके देखेंगे कि किस तरीके से डैनी, जो कि सिलिकॉन वैली कैलिफोर्निया में काम करता है, और स्मिता नाम की एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर बेंगलोर में काम करती है, और दोनों के दोनों एक जॉइंट प्रोजेक्ट पर काम करते हैं। एक रात में अपना काम करके छोड़ता है और उसे ट्रांसफ़र करता है, तो दूसरा यहाँ बंगलोर में उसे टेकअप करता है और वो अपना काम करके फिर वापस पहले वाले को ट्रांसफ़र करता है, और इस तरीके से इस काम को वो ज़्यादा आसानी से ख़त्म कर सकते हैं। So by the end of the day ऐसा होता है कि ये काम जल्दी पूरा हो जाता है, क्योंकि एक साथ इसमें दो शिफ्ट में काम हो रहा है, दो जगह पर लोग काम कर रहे हैं। और अगर हम आठ-आठ घंटे की स्लॉट के हिसाब से बांटें तो ऐसा भी हो सकता है कि ये काम 24 घंटे में हो जाए। तो अगर किसी दूसरी कंपनी को ये काम करने में 3 दिन लगेंगे, वहाँ पर IT industry में इस काम को 24 आवर में, एक दिन में किया जा सकता है। तो मैं चाहूँगा कि ये पैराग्राफ आप खुद ही पढ़ें और समझें। The information technology industry deals in the storage, processing and distribution of information. Today, this industry has become global. This is due to a series of technological, political and socio-economic events. The main factors guiding the location of these industries are resource availability. ये ध्यान देने की बात है, resource availability, cost and infrastructure. तो कॉस्ट में कमी हो जाएगी, इंफ्रास्ट्रक्चर कम भी हो तो चलेगा, लेकिन क्योंकि लोग अपने घरों से काम कर सकते हैं, बस उन्हें क्या चाहिए, उन्हें इंटरनेट कनेक्टिविटी चाहिए, ब्रॉडबैंड चाहिए। The major hubs of the IT industry are the Silicon Valley, California and Bengaluru, India. तो यहाँ भी आ, हमारा देश वर्ल्ड लेवल पर कम्पीट कर रहा है। जहाँ पर एक सेंटर की बात होती है सिलिकॉन वैली कैलिफोर्निया अमेरिका की, वहाँ पर हमारा बंगलोर उसके साथ में कम्पीट कर रहा होता है। तो एक्चुअली में IT industry में काम क्या होता है, इसमें लोग डेटा स्टोर करने की बात करते हैं, डेटा प्रोसेस करने की बात करते हैं और इंफॉर्मेशन डिस्ट्रीब्यूट करने की बात करते हैं। और इसके लिए लोगों का हर जगह पर आना जाना ज़रूरी नहीं है, बस उन्हें तो डेटा भेजना है, प्रोसेसिंग करनी है और जनरेटेड आउटपुट, जनरेटेड इंफॉर्मेशन को फिर से भेजना है। और ये चीज़ भेजने के लिए आपको इंटरनेट चाहिए, इंटरनेट कनेक्टिविटी चाहिए, ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी चाहिए।
और इंटरनेट कनेक्टिविटी तो उन सारी जगहों पर आसानी से अवेलेबल है जहाँ पर भी टेलीफोन कनेक्टिविटी है। तो आगे हम देखते हैं बंगलोर के बारे में। Bengaluru is located on the Deccan Plateau from where it gets the name Silicon Plateau. तो चूंकि हमारा जो दक्षिणी पठार है ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, बंगलोर वहाँ पर भी लोकेटेड है कर्नाटका में। The city is known for its mild climate throughout the year. Silicon Valley is a part of Santa Clara Valley located next to the Rocky Mountains of North America. The area has temperate climate with the temperatures rarely dropping below 0 degree centigrade. तो हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर बंगलोर को कैलिफोर्निया के सिलिकॉन वैली के साथ में कंपेयर करने की बात हो रही है। दोनों के क्लाइमेट का कंपैरिजन है। दोनों जगह पर हम जब बात कर रहे हैं तो देखते हैं कि सिलिकॉन वैली में भी ऐसा कम ही होता है कि वहाँ पर इतनी ज़्यादा ठंड पड़े कि टेम्परेचर 0 डिग्री से नीचे चला जाता हो। आगे हम इन दोनों शहरों को और भी अच्छी तरीके से कंपेयर करेंगे कि क्या-क्या सिमिलरिटीज़ है और क्या-क्या डिफरेंसेस है। There are other emerging information technology hubs in metro, metropolitan centers of India such as Mumbai, New Delhi, Hyderabad and Chennai. Other cities such as Gurgaon, Pune, Thiruvananthapuram, Kochi and Chandigarh are also important centers of the IT industry. However, Bengaluru has also always had a unique advantage as a city with highest availability of middle and top management talent. ये एक ध्यान देने वाली बात है कि इसकी वजह से भी बंगलोर हमेशा टॉप पर रहेगा, आगे ही रहेगा, चूँकि इसके पास में ये एक यूनिक एडवांटेज है जो बाकी के मेट्रो सिटीज़ के पास नहीं है। तो अगर हम IT industry के ग्रोथ की बात करें और इसके आ, किस किस रीजन में ज़्यादा इस्टेब्लिश होने की बात करें तो उसके लिए क्या है कि मेरे ख्याल से हर स्टेट का जो कैपिटल होगा वहाँ पर IT industry के ग्रो होने के चांसेस ज़्यादा है। हर जितने भी स्टेट हैं दुनिया भारत के, जितने भी राज्य हैं, उन सब की राजधानी में IT का ग्रोथ ज़्यादा होगा, IT industry का ग्रोथ ज़्यादा होगा। और कई जगहों पर सॉफ्टवेयर पार्क बनाने की भी बातें हो रही हैं। बिहार में भी पटना के आसपास में सॉफ्टवेयर पार्क बनाने की चर्चा मैंने सुनी थी। यूपी में भी नोएडा के आसपास में सॉफ्टवेयर पार्क के सेटअप होने की बात है, लखनऊ में भी है। और इस इस इंडस्ट्री के साथ में जो सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है ना कि इसके लिए कोई फैक्ट्री सेटअप करने की ज़रूरत नहीं होती। आपको बस एक ऑफिस चाहिए होता है, या फिर आप चाहो तो घर से भी काम कर लो। तो ऑफिस, घर और साथ में इंटरनेट का नेटवर्क, बस हो गया काम। आप इसका काम कर सकते हो, इसकी तैयारी शुरू हो जाएगी।
अच्छा, जरा सा हम यहाँ देख लेते हैं पेज नंबर 61 में कि एक एक्टिविटी लिखी गई है बंगलोर को लेकर के। Bangalore has some important public sector industries and research institutions. Find out the full form of the organizations which are BEL, BHEL, HAL, NAL, DRDO, ISRO, ISRO, ITI, IISc, NCBS and UAS. तो आप सबको कोशिश करनी चाहिए कि इन सब के फुल फॉर्म पता करें, क्योंकि ये सब के सब, अ, गवर्नमेंट सेक्टर के बड़ी-बड़ी इंडस्ट्री हैं। इसमें से कुछ Industries का नाम नवरत्न में भी आता है। तो यहाँ हम देख रहे हैं, आ, कुछ डायलॉग के जरिए, कुछ कन्वर्सेशनल स्टाइल में ये कंपैरिजन करने की बात की गई है कि लोग कैलिफोर्निया की सिलिकॉन वैली में कैसे काम करते हैं और भारत के बंगलोर में कैसे काम करते हैं। तो है कि Bangalore has the largest number of educational institutions and IT colleges in India. The city was considered dust free with low rents and low cost of living. आप सपोज करो कि जिस जगह पे लो रेंट होगा, लोगों को किराए के मकान आसानी से मिल जाएंगे, और अगर जहाँ पर रहना खाना पीना आसान होगा वहाँ ज़्यादा रहना पसंद करेंगे। दूसरी बात है कि यहाँ पर भारत के सबसे ज़्यादा एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, इंजीनियरिंग कॉलेजेस, मेडिकल कॉलेजेस। मुझे लगता है इंजीनियरिंग कॉलेजेस, आईटी कॉलेजेस यहाँ पर सबसे ज़्यादा हैं। The state government of Karnataka was the first to announce an IT policy in 1992. ये सबसे इंटरेस्टिंग बात है और यही बंगलोर के लिए सबसे बड़ा एडवांटेज है कि वो आज के दिन में अपने देश में आईटी इंडस्ट्री में सबसे आगे है और इंटरनेशनल लेवल पर फेमस है। साथ में अमेरिका की सिलिकॉन वैली, वैली को, आ, कम्पीट करता है, उसके साथ में, आ, कंपटीशन करता है, उसे टक्कर देता है। क्योंकि यहाँ पर कर्नाटका की सरकार ने सबसे पहले उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में आईटी पॉलिसी निर्धारित किए थे। The city has the largest and widely availability of skilled managers with work experience. तो यहाँ पर पढ़े लिखे लोग, एमबीए किए हुए लोग, मैनेजर्स लोग, ये ज़्यादा अवेलेबल हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है इसके लिए। तो ये चीज़ हम लोग देख रहे हैं फिगर 5.12 में, जहाँ पर ये दिखाने की कोशिश की गई है कि बेंगलुरु के पास में, बेंगलोर के पास में क्या-क्या लोकेशनल एडवांटेज है। अब आगे बात हो रही है कैलिफोर्निया की। It is close to some of the most advanced scientific and technological centers in the world. यहाँ पर दुनिया के जितने भी बड़े-बड़े साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल कंपनियां हैं उनकी ऑफिस होगी, उनका कॉरपोरेट ऑफिस होगा।
The weather, pleasant climate with an attractive and clean environment. तो यहाँ भी इन्वायरमेंट बहुत ही क्लीन है और क्लाइमेट बहुत ही प्लीजेंट रहता है। और ऐसी ही बात हम लोगों ने बंगलोर के बारे में पढ़ी थी कि वो डस्ट फ्री लोकेशन है, है ना। So plenty of space for development and future expansion. तो सिलिकॉन वैली कैलिफोर्निया में वहाँ पर जगह काफ़ी है, काफ़ी ओपन स्पेस है, जहाँ पर भविष्य में बहुत सारे डेवलपमेंट सेंटर, साइंटिफिक सेंटर, ये चीज़ें खोले जाने की संभावना बनी हुई है। It is located close to major roads and airports. Silicon Valley बहुत सारे बड़ी-बड़ी सड़कों से जुड़ा हुआ है और एयरपोर्ट्स के पास में है। Good access to markets and skilled workforce. तो जैसे हम लोगों ने बंगलोर के बारे में पढ़ा था कि वहाँ पर कि वहाँ पर मैनेजर्स काफ़ी अवेलेबल हैं, स्किल्ड मैनेजर्स अवेलेबल हैं, उसी तरीके से सिलिकॉन वैली अमेरिका में स्किल्ड वर्कफोर्स अवेलेबल है। तो ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है। अच्छा, यहाँ पर कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट हम लोग देख रहे हैं कि why do high technology industries group together. कई बार बड़ी-बड़ी टेक्नोलॉजी वाली जो कंपनियाँ होती हैं वो आपस में ग्रुप बना लेती हैं, आपस में कोलैबोरेट करती हैं, एसोसिएट करती हैं और साथ में मिलकर के वो बड़े होते हैं। तो उसका कारण क्या है? So the first point is they can be located near main road highways for easy access. Second point, firms can benefit from exchange of knowledge to each other. एक दूसरे के साथ में वो नॉलेज और टेक्नोलॉजी शेयर भी करते हैं। Firms can benefit from exchange of knowledge. Third point is services and facilities such as roads, car parks and waste disposal can be organized efficiently. इस चीज़ों को भी वो मिलकर के ऑर्गेनाइज तरीके से कर सकते हैं। पेज 62 पर हम लोग देख रहे हैं, इसके बॉटम लेफ्ट कॉर्नर में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है, वो इस तरीके से है कि आपको भी सुनकर के अच्छा लगेगा। बीइंग बंगलोर्ड, इसका मतलब क्या है? बीइंग बेंगलोर का मतलब है कि lose one's job to someone in the city of Bangalore, कि किसी वजह से आपकी नौकरी चली गई या आपकी नौकरी किसी और ने ले ली जो बंगलोर शहर में रहता है। ऐसा क्यों? क्योंकि अभी से कुछ साल पहले की बात है जब यूएसए में आईटी इंडस्ट्री फ्लरिश हो रही थी, तो आगे चल कर के वहाँ का बहुत सारा आईटी जॉब इंडिया में आउटसोर्स कर दिया गया, क्योंकि यहाँ पर स्किल्ड लेबर ज़्यादा अवेलेबल था और लोअर सैलरी पर अवेलेबल था, तो इसलिए वहाँ का काम यहाँ के आईटी एक्सपर्ट्स को, आईटी प्रोफेशनल्स को मिलने लगा। तो इसीलिए ये टर्म है बीइंग बंगलोर। तो कोई बात नहीं, ये चीज़ें होती रहती हैं और ये चीज़ वैसे इंडिया के लिए एडवांटेज वाली बात है और इंडिया के लिए ये बहुत ज़्यादा एडवांटेज की बात है कि बंगलोर ही नहीं, देश के और भी शहर जैसे कि हैदराबाद है, दिल्ली है, पुणे है, गुड़गांव है, पटना है, लखनऊ है, नोएडा है, इन जगहों पर भी आईटी इंडस्ट्री में काफ़ी सारा काम होना शुरू हो गया है और यहाँ के लोग बढ़ रहे हैं। मैं भी जैसे कि अभी ये लेक्चर डिस्कस कर रहा हूँ तो मुझे लगता है कि अगर मेरा लेक्चर सौ लोग सुन रहे होंगे तो इस सौ में से मुझे लगता है कि सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट बच्चे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो आगे चल कर के सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना चाहेंगे, वो भी आईटी इंडस्ट्री के लिए काम करना चाहेंगे, क्योंकि उन्हें दिख रहा होगा कि इसमें जॉब अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है। तो या तो आईटी इंडस्ट्री में काम ज़्यादा है या फिर आईटी इनेबल्ड सर्विसेज सेक्टर में ज़्यादा है काम। ठीक है, तो इस चीज़ के बारे में हम लोग आगे भी बात करते हैं। तो अब आपका ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है, जो चैप्टर था इंडस्ट्री। इसके ज़रिए हमने एट्थ क्लास का ये जो Geography की किताब है इसका ये आखिरी चैप्टर ख़त्म किया है। तो अब आपके पास में एम्पल टाइम है कि समय समय पर आप रिवीजन भी कर पाएंगे। तो यहाँ पर ही ख़त्म करते हैं। हैप्पी लर्निंग, फिर मिलते हैं, बाय।